Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे रिगार्डिंग ETHEREUM SHANGHAI UPGRADE, जो कि आने वाला है बहुत जल्दी market में, जिसको लेके काफी लोग अब बात करना स्टार्ट करेंगे एंड कहीं ना कहीं एक डर, एक परेशानी का माहौल भी बनेगा, क्योंकि यहाँ पे काफी ज्यादा ETH जो है वो अनस्टेक होने वाले हैं। क्या सारी चीजें हैं, एक एक करके उसके बारे में बात करेंगे। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है, तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। जहां पे हम लोग बात करते हैं ethereum की, yes it is the second biggest crypto in the world. Bitcoin के बाद कोई crypto आता है जो लोगों के पास आज के टाइम में पड़ा हुआ है, that is ethereum. Ethereum एक ऐसा crypto शुरू से रहा जो काम करता है ऑन the development front. काफी लोग ये भी बोलते हैं आज के टाइम में कि आगे जाके Ethereum might take over Bitcoin to become the top crypto of the world. क्या सारी चीजें फिलहाल हो रही है इन ethereum, उसके बारे में बात करते हैं। Shanghai upgrade के बारे में फिलहाल हम लोगों को पहले से पता था कि जब भी अपग्रेड आएगा इन ethereum, वहां पे काफी ethereum है जो अनलॉक होंगे। काफी लोगों ने स्टेक करके रख रखे थे अपने ethereum during the beacon chain, अब यहाँ पे जाके वो अनलॉक होने वाले हैं। क्या करेंगे यहाँ पे स्टेक होल्डर्स, क्या करेंगे यहाँ पे इन्वेस्टर्स, उसके बारे में भी बात करते हैं। चलते हैं एक बार कॉइनजेको ऐप में market का हाल देख लेते हैं एंड डिस्कशन करते हैं कि ETH का जो Shanghai upgrade आने वाला है, क्या वो अच्छा रहेगा market के लिए या वो बुरा रहेगा market के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने ओपन कर दिया कॉइनजेको ऐप। करंटली अगर हम बिटकॉइन की बात करें, लास्ट 24 आवर्स में it is down 1.6%, Ethereum is down 1.2%। Last 7 days से अगर हम देखते हैं तो Bitcoin is down 1.1%, on the other hand Ethereum जो है वो अप है 5.5%। Ethereum का अगर हम यहाँ पे चार्ट खोल के देखें या 90 डेज का प्रीवियस हम यहाँ पे चार्ट देखें तो ethereum ने काफी अच्छी प्रोग्रेस यहाँ पे करी है, इसमें कोई भी शक नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो ethereum का प्राइस वाज समवेयर अराउंड $1250। आज के टाइम में ethereum का प्राइस काफी ऊपर जा चुका है, वहां से अराउंड 1900 के आसपास ethereum का प्राइस चल रहा है। Now the question comes कि ethereum का जो नेक्स्ट अपग्रेड है, जिसको लेके इतनी बातें एक टाइम में हो रही थी, वहां पे अनस्टेक होंगे क्रिप्टोस, वहां पे अनस्टेक होंगे ethereum, क्या करेंगे वहां पे इन्वेस्टर्स, उसके बारे में भी डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कौन सी डेट को यहाँ पे अपग्रेड आने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हो twelfth of April 2023 is the date जहां पे ethereum का Shanghai upgrade आने वाला है। एंड यहाँ पे आप पढ़ सकते हो one of the biggest developments associated with this fork is that it will enable stakers and validators to withdraw assets from the beacon chain. काफी लोगों ने यहाँ पे ethereum को स्टेक करके रखा हुआ था, अनस्टेक नहीं कर पा रहे थे because एक टाइम तक वो लॉक्ड स्टेकिंग में पड़े हुए थे। आज के टाइम में जहां पे डेट सामने आ गई है ऑफ ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल, जहां पे काफी ethereum जो है वो अनस्टेक होंगे। क्या करेंगे यहाँ पे स्टेकर्स, बहुत अच्छे से यहाँ पे एक्सप्लेन करा है in one of the article. चलते हैं वहां पे पूरी स्टोरी पढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि क्या चीजें यहाँ पे आपको देखने को मिल सकती हैं। तो यहाँ पे हमने आर्टिकल ओपन कर दिया है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हो ETHEREUM SHANGHAI UPGRADE could bring 2.4 billion selling pressure to Ethereum. The 1 million instantly withdrawable ether has become a point of concern for the market. And point of concern तो होता ही है, जहां पे हम लोग देखते हैं Selling Pressure, जहां पे लोग सेलिंग करने की सोचते हैं, वहां पे ऑब्वियसली एक पॉइंट ऑफ कंसर्न रहता है सारे इन्वेस्टर्स का। इमेजिन करो कि आपने एक टाइम में यहाँ पे इथेरियम परचेज करे थे, उनको स्टेक करके रख रखे एंड वहां पे आप अनस्टेक नहीं कर पा रहे हो, वो इथेरियम एज इट इज पड़े हैं, प्लस आपके जो रिवॉर्ड्स हैं वो भी वहां पे पड़े हैं। जब वो सारे के सारे अनस्टेक होके आपके पास वापस आएंगे, क्या आप उनको स्टिल होल्ड करोगे या आप उसको सेल ऑफ करोगे market में, ये जान के कि आपको करेंटली भी उस प्राइस पॉइंट में अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है। इस क्वेश्चन का आंसर आगे भी करेंगे हम लोग, बट यहाँ पे अगर हम पढ़ लें तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हो कि यहाँ पे जो अनस्टेक हो रहे हैं, जो शंघाई अपग्रेड आ रहा है वो होगा इन दी नेक्स्ट 6 डेज। आज है सिक्स्थ एंड ट्वेल्थ को ये अपग्रेड आने वाला है एंड यहाँ पे जितने भी इथेरियम स्टेक थे अब वो विड्रॉ हो सकते हैं। According to some observer the resulting increase in selling pressure could be worth a couple of billion dollars and ये बहुत काफी बड़ा नंबर है। यहाँ पे अगर हम आगे बढ़े आर्टिकल में तो 1.1 million ETH related to partial reward withdrawal could face the market. यहाँ पे अगर हम आगे बात करें रिगार्डिंग दी सेल्सियस नेटवर्क, जो कि सेल कर सकता है अराउंड 1,58,000 stake balance as a part of bankruptcy process and ये दोनों नंबर मिला के अराउंड 1.3 मिलियन ईथ होते हैं जो कि अप्रोक्सीमेटली वर्थ होते हैं 2.4 billion dollars एंड ये काफी बड़ा नंबर है एंड यही एक Selling Pressure है जो market आगे जाके फेस कर सकती है। More than 18 million ETH has been staked in the network since the Beacon Chain went live in December 2020. अब ये सारा नंबर देखने में बहुत बड़ा लगता है। अगर हम लॉजिकली भी बात करें तो अगर हमने कोई crypto में इन्वेस्ट करा है, उसको हमने स्टेक करके रख रखे, तो यहाँ पे हम ये मानेंगे जरूर कि उसका प्राइस अगर इंक्रीज हुआ है तो क्यों ना हम उसको सेल ऑफ करें। ये एक Selling Pressure है, काफी अजम्पशन है जो market में आज के टाइम में चल रही है। बट इसी के साथ साथ कुछ और चीजें हैं जो हम लोगों को जाननी चाहिए before coming into the conclusion कि क्या होगा। While the entire balance cannot be unstaked immediately after the upgrade, about 1.1 million coins earned as reward for staking can be instantly withdrawn. Each stakers are paid reward in Ethereum. जो यहाँ पे staking reward है, जो यहाँ पे total value बनती है उसकी, वो है around 1.1 million coins Ethereum basically, वो यहाँ पे अनस्टेक होंगे सबसे पहले। क्या करेंगे वो लोग इसका नोबडी नोस, क्योंकि यहाँ पे दो राय हैं लोगों की, दोनों राय यहाँ पे बड़े अच्छे से आगे एक्सप्लेन करी है, उसके बारे में भी बात करेंगे। Additional selling pressure could come from the bankrupt crypto ledger Celsius liquidating a stake balance of 1,58,176 ETH to recover at least a portion of creditors fund. So यहाँ पे हमने बात करी रिगार्डिंग सेल्सियस, यहाँ पे हमने बात करी रिगार्डिंग रिवॉर्ड्स, बट यहाँ पे हम लोग भूल गए एक एक्सचेंज जिसका नाम है क्रैकन। क्रैकन के ऊपर यहाँ पे एलिगेशन लगाई थी, यहाँ पे बताया गया था जितने भी आपके यूएस में इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने स्टेक करके रख रखे हैं crypto, वो आप स्टेक नहीं कर पाएंगे। एंड क्रैकन ने सारे के सारे क्रिप्टोज अनस्टेक करे थे एक्सेप्ट फॉर इथीरियम।
अब यहाँ पे क्रैकन जो है वो भी अनस्टेक करेगा सारे Ethereum. Kraken will unstake all Ethereum staked by US investors as a result of its Wells notice from the Securities and Exchange Commission. This could entice some of Kraken's ETH stakers to sell. यहाँ पे काफी Selling Pressure की हम लोगों ने बात कर ली, बट अगर हम लोग बात करें कि क्या सेल ऑफ होगा market में, क्योंकि हमेशा दो राय रहती है, क्योंकि हमेशा दो ऑप्शन रहते हैं एक इन्वेस्टर के पास। आज की डेट में अगर हम बात करें ethereum का प्राइस 1900 डॉलर चल रहा है। अगर हम बात करें ऑल टाइम हाई की, that was around 4000 dollars, वहां तक ethereum बहुत इजीली पहुंच सकता है। इनफैक्ट अगर आज की डेट में हम बात करें तो काफी लोग तो ये बोलते हैं कि 10,000 डॉलर्स तक ethereum बहुत इजीली पहुंच सकता है in the next bull run. So क्या सारे इन्वेस्टर्स यहाँ पे सेल ऑफ करेंगे? I don't think so. यहाँ पे बहुत सारे लोग देखेंगे other option to stake cryptos, other option to stake Ethereum, and यहाँ पे एक ऑप्शन निकल के आता है which is Lido DAO. Lido में आप लोग स्टेक करके रख सकते हो अपने Ethereum. But yes, saying that सब लोग यहाँ पे सेल ऑफ नहीं करेंगे वो भी गलत है। कुछ ना कुछ लोग यहाँ पे सेल ऑफ करेंगे जिनको पैसों की रिक्वायरमेंट है, ऑब्वियसली वो लोग तो सेल ऑफ करेंगे ही market में। अदर पीपल हु जिनके पास अच्छा खासा प्रॉफिट आया वो लोग भी यहाँ पे सेल ऑफ करेंगे। बट उसी के साथ साथ काफी लोग हैं जो यहाँ पे होल्ड करके चलेंगे ethereum, because इसमें एक पोटेंशियल है फॉर द ग्रोथ। इसीलिए हम यहाँ पे कह रहे हैं, इसीलिए ये आर्टिकल भी कह रहा है big sell off unlikely. And यहाँ पे उसी के साथ ये जानना भी इंपॉर्टेंट है कि जब हम पार्शियल विड्रॉल्स की बात कर रहे हैं वो यहाँ पे आप पढ़ सकते हो, partial withdrawals are likely to take between 5 and 6 days to process. And यहाँ पे अगर हम बात करें फुल विड्रॉल की तो वो यहाँ पे ले सकते हैं अराउंड 3 वीक से लेके 4 मंथ्स तक, according to analysis by 21Shares. तो अगर हम बात करें Selling Pressure की तो वो एक साथ नहीं आएगा इन दी market, वो डिस्ट्रीब्यूट होगा over the several days. And जब यहाँ पे Selling Pressure जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होगा, वहीं पे काफी बायर्स हैं जो आना चाहेंगे इन ethereum. अगर यहाँ पे प्राइस ड्रॉप होता है ethereum का तो काफी इन्वेस्टर हैं जो ethereum में एंटर करना चाहेंगे, काफी लोग हैं जो ethereum को परचेज करेंगे, because Ethereum and bitcoin दो ऐसे crypto हैं जैसा कि हम हमेशा बोलते हैं जो हर किसी के पोर्टफोलियो में होने चाहिए। एंड वही चीज यहाँ पे लिखी हुई है, आप यहाँ पे पढ़ सकते हो कि जो Selling Pressure है वो डिस्ट्रीब्यूट होगा एक लंबे टाइम तक, बट उसी के साथ साथ this should allow buyers to match the selling pressure without much impact on the price. And यही हम लोग भी मान के चल रहे हैं आगे। अब यहाँ पे एक फिगर और देख लेते हैं जो कि काफी ज्यादा शॉकिंग है, एंड इसको देखिए कहीं ना कहीं थोड़ा सा डर जरूर लगता है। स्टेक ethereum जो जिन्होंने स्टेक करके रख रखे हैं अपने ethereum, वो कितने परसेंट यहाँ पे प्रॉफिट में चल रहे हैं। Percent of staked supply in profit is 46.31%. Percent of staked supply in profit of 20% or more is 28.0%. Removing liquidity staking tokens in 20% profit is 24.19%. तो ये चार्ट यहाँ पे शो करता है कि 46% जो है ETH stake जिन्होंने कर रखे हैं वो काफी अच्छे प्रॉफिट में है। मीनवाइल 28% जो है वो यहाँ पे प्रॉफिट में बैठे हैं of more than 20%. That number drops to 24% if we exclude coins staked through liquid staking services offered by Lido and Coinbase.
तो यहाँ पे बहुत सारी अलग अलग सिचुएशन जो है सामने आ रही है। क्या करेंगे जो इन्वेस्टर हैं जिन्होंने स्टेक करके रख रखे थे अपने इथीरियम, बहुत टाइम से यहाँ पे स्टेक में पड़े हुए हैं। एक मानना तो यह भी है कि जहां काफी टाइम से वो लोग विड्रॉ करने की सोच रहे हैं, जो विड्रॉ नहीं हो पा रहे थे, आज के टाइम में जब ETH विड्रॉ होके उनके पास आएंगे तो करंट प्राइस पॉइंट काफी अच्छा प्राइस पॉइंट है। अगर आप इसको कंपेयर करते हो from the beacon chain era, वहां से काफी अच्छा प्राइस जो है इथीरियम का इंक्रीज हुआ है। बट उसी के साथ साथ काफी ऐसे इन्वेस्टर जो crypto market पे भरोसा करते हैं, they will be holding on to Ethereum, क्योंकि उनको पता है कि इसमें एक पोटेंशियल है for the further growth. And जैसे कि यहाँ पे इस आर्टिकल के थ्रू भी बताया गया, जो भी अनस्टेक होंगे इथीरियम वो एक साथ अनस्टेक नहीं होंगे, वो होंगे over a period of time. जहां पे हमें टाइम मिलता है वहां पे बायर्स जो है वो भी आएंगे इथीरियम में and they would want to purchase Ethereum. And यहाँ पे इसी वजह से प्राइस में ज्यादा फ्लक्चुएशन उम्मीद है कि नजर नहीं आएगा। बट इन केस अगर ज्यादा फ्लक्चुएशन यहाँ पे नजर आता है, I would again से कि इथीरियम एक ऐसा crypto है जिसमें हम लोग यहाँ पे अगेन डीसीए करने की सोचेंगे अगर यहाँ पे ज्यादा प्राइस में फॉल देखने को मिलता है आगे जाके। सो ये सारी चीजें हैं जो हमें यहाँ पे ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल के गोइंग ऑनवर्ड्स हम लोगों को देखने को मिल सकती हैं Ethereum. The price might fluctuate, market में फ्लक्चुएशन आ सकती है, इथीरियम जहां पे फ्लक्चुएट होगा वहां पे हम ये मान सकते हैं कुछ और क्रिप्टोज में भी इसका असर नजर आएगा। बट अगर यहाँ पे प्राइस जो है वो फॉल होता है इथीरियम का, there are many buyers in the market जो आज के डेट में बैठे हैं जो देखना चाहेंगे इथीरियम का एक प्राइस पॉइंट जहां पे वो बहुत इजीली यहाँ पे एंट्री लेने की सोचेंगे। हम लोग भी एज एन इन्वेस्टर हम लोगों का भी यही प्लान होना चाहिए। अगर इथीरियम का प्राइस यहाँ पे फॉल होता है at any given point of time, हम लोगों को वहां पे डीसीए करना चाहिए। इथीरियम हमारे पास ऑलरेडी पड़े हुए हैं, एक अच्छे खासे लेवल में हमने उसको परचेज करा है। करंटली जो प्राइस चल रहा है इथीरियम का वहां पे हम लोग प्रॉफिट में बैठे हैं। बट अगर इथीरियम फॉल होता है बैक टू दी लेवल जहां पे हम लोगों ने इनिशियल परचेज करना स्टार्ट करा था इथीरियम, जो हमारा एवरेज बाइंग प्राइस है, वहां तक भी अगर इथीरियम वापस आता है या उसके नीचे जाता है, we would not mind buying Ethereum. थोड़ा सा ऊपर भी हम लोग यहाँ पे परचेज करने की सोचेंगे। एंड जैसा बोलते हैं ना market में, hope for the best but prepare for the worst to happen. तो यहाँ पे उम्मीद तो यही है कि market में ज्यादा प्राइस मूवमेंट हमें चेंज देखने को नहीं मिलेगा in the price of Ethereum, क्योंकि जहां पे Selling Pressure है वहां पे बायर्स भी आएंगे market में। बट उसी के साथ साथ be prepared for the worst to happen. अगर यहाँ पे बहुत बुरा फॉल होता है इथीरियम, खाली यहाँ पे Selling Pressure आता है, बायर्स नहीं आते, so be prepared to accumulate a lot of Ethereum and वो हमें मिल सकता है एट अ गुड डिस्काउंट। आप लोगों का क्या मानना है, क्या होगा Shanghai update के बाद यहाँ पे इथीरियम का, क्या प्राइस फॉल होगा या प्राइस जो है ऐसा ही चलेगा, ज्यादा चेंज नहीं देखने को मिलेगा? Because अगर Selling Pressure है तो बाइंग प्रेशर भी रहेगा in Ethereum. After all second biggest crypto है इन दी वर्ल्ड, क्या होगा आगे जाके only time will tell. But यहाँ पे हम लोग प्रिपेयर्ड रह सकते हैं for both the situation to happen. आप लोगों का जो भी मानना है नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। विद that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.